हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो आवर योट्यूब चैनल वास्तूग्यान आपका हमारे योट्यूब चैनल वास्तूग्यान पर हार्दिक स्वागत है आज हम वास्तूग्यान में आपके लिए लेकर रहे हैं अतियंत मैत्तपूर्ण विशे जिसके बारे में जानना आपके लिए बेहद जरूरी है दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि कुछ ही दिनों बाद नवरातरे आगमन करने वाले हैं मादुर्गाईों तो हर पल अपने बक्तों का ख्यार रखती है लेकिन नवरातर के दिनों में माता की पूजा विशेज फलदाई होती है और इसका लाब भी जल्दी मिलता है इसका कारण यह है कि माता नवरातर के दिनों में पृत्वी पर निवास करती है और जहां जहां इनकी मूर्ती या तस्वीर से जाकर पूजा होती है उन सभी में निवास करती है और अपने बक्तों की पूजा परत्यक्ष सविकार करती है इसलिए नवरात्रे शुरू होने से पहले माता के आने की तयारी कर लीजिए ताकि माँ खुशी-खुशी आपके गर में आए और सुख सम्रीदी बरसाए माता के आगमन की तयारी को लेकर वास्तु विज्यान में कुछ नियम बताए गए है इनके अनुसार हर दिशा के अपने खास देवी देवता होते हैं इसलिए विभिन देवी देवताओं के क्षेत्र के लिए जो दिशा निर्दारित हो उनकी पूजा उसी दिशा में होनी चाहिए इससे पूजा पूरण फलदाई होती है पुरानिक मान्यताओं के अनुसार माता कक्षेत्र दक्षिन दिशा है इसलिए यह बेहत जरूरी है कि माता की पूजा करते समय हमारा मुख दक्षिन या पूर्व दिशा में ही रहे पूर्व दिशा की और मुख करके मा का द्यान पूजन करने से हमारी प्रग्या जागरित होती है जबकि दक्षिन दिशा की और मुख करके पूजन करने से मांसिक शान्ती मिलती है और हमारा सीधा जुडाव माता से होता है माता की पर संता की कामना रखने वालों को पूजन समगरी दक्षिन पूर्फ दिशा में रखनी चाहिए इस कमरे में हलके पीला हरा या फिर गुलावी रंग होना वास्तो के अनुसा शुब फलदाई होता है क्योंकि इससे पूजा कक्ष में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है कई बार पूजा करते समें अचानक ही द्यान बटकने लगता है इस समस्या से बचने के लिए गर के उत्तर पूर्फ दिशा में प्लास्टिक या लकडी से बने पीरामिड रख सकते हैं पीरामिड रखते समें इस बात का द्यान रखें कि पीरामिड नीचे से खोखला हो सकते हैं अगर आप भी मा दुर्गा को परसंद करना चाते हैं और उनका आशिरवाद प्राप्त करना चाते हैं तो नवरात्र के दिनों में इन वास्तु टिप्स का विशेद ध्यान रखें और इने जरूर अपनाएं और अपनी जिन्दगी सुख में बनाएं अगर आपको य दल दी मिलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ थैंक्स फूर वाचिंग